हेलो दोस्तों, क्या हाल चाल है आपके? Myself C NITIN RAJPAL, faculty at Rudra education and training hub. जैसा कि दोस्तों हमारा टारगेट है कि एसएफएम को इजी बनाना है और हर स्टूडेंट तक एक बेस्ट प्राइस में अच्छी क्वालिटी 100% कवरेज करते हुए एग्जामिनेशन के लिए दोस्तों आपको प्रिपेयर करवाना है। जैसा कि इंस्टीट्यूट के प्लान एंड एक्शन को देखकर एसएफएम के अंदर प्रैक्टिकल के साथ साथ थियोटिकल की भी डिमांड थोड़ी बढ़ चुकी है, तो हमें प्रैक्टिकल के साथ साथ एसएफएम की थ्योरी सीरीज भी सेपरेट स्टार्ट करनी होगी और each and every theoretical matter पे मैटर पे आपसे बात करनी होगी। अब पूरा की पूरा जो थियोटिकल हमारा पॉइंट है स्टडी मटेरियल के पॉइंट ऑफ व्यू से जो भी कंटेंट है, हमारी अप्रोच क्या रहेगी थ्योरी को लेकर, वो मैं जरा आपको इस वीडियो में गाइडेंस देना चाहता हूं। और धीरे-धीरे फिर उस सीरीज को one by one, one by one her video में कैसे हम डिस्कस करेंगे वो भी मैं आज आपको पूरा प्लान बताऊंगा दोस्तों। आइए दोस्तों शुरू करते हैं आपके साथ। देखिएगा, मेरा मेन टॉपिक है दोस्तों आज की वीडियो में, वो है CMA FINAL SFM THEORY। दोस्तों की थियोटिकल पार्ट कैसे CMA FINAL SFM में कवर करना है, तो दोस्तों आपको घबराने की जरूरत नहीं है। मैं अगर किसी चीज को शुरू करता हूं तो मैं ये मान के चलता हूं कि मेरे खुद के एग्जाम है। भाई आप अगर एग्जाम देने जा रहे हैं तो मैं ये मान के चल रहा हूं अगर मैं एग्जाम देने जाऊं तो मैं इसके अंदर अच्छे मार्क्स कैसे स्कोर करूंगा। तो अब मुझे लग रहा है कि भैया आपको थ्योरी भी इक्वल इंपॉर्टेंस के साथ अपने एग्जामिनेशन के लिए साथ लेके चलनी होगी। तो हमारी थ्योरी को लेके क्या अप्रोच रहेगी मैं आपको बताता हूं। दोस्तों एक बात आपको बिल्कुल बता दूं, 100% थ्योरी कवरेज के लिए, 100% थ्योरी कवरेज के लिए कभी भी क्वेश्चन बेस सिलेक्टेड स्टडी नहीं होनी चाहिए। तो थ्योरी 100% आपकी कवर हो, इसके लिए हमें क्या करना है, इसके लिए हमें बेस बनाना है, इसके लिए हमें फोकस करना है सीएमए इंस्टीट्यूट के स्टडी मटेरियल को। ठीक है जी, तो हम सीएमए इंस्टीट्यूट के सीएमए इंस्टीट्यूट के स्टडी मटेरियल को बेस बनाएंगे। ठीक है जी, सीएमए इंस्टीट्यूट स्टडी मटेरियल हम इसको बेस बनाएंगे। अब ये तो भैया बहुत बड़ी किताब है, एक पूरी की पूरी रामायण है, गीता है, कैसे स्टडी मटेरियल को हम कवर करें। तो मैं हूं दोस्तों आपके साथ, और क्या अप्रोच आपको रहेगी थियोटिकल रिस्पेक्ट में वो मैं आपको बताता हूं। तो दोस्तों इस पूरे की पूरे स्टडी मटेरियल के अंदर 11 स्टडी नोट है।
ग्यारह स्टडी नोट है दोस्तों, और हर स्टडी नोट के अंदर जितनी भी थ्योरी अवेलेबल है, हर स्टडी नोट के अंदर जितनी भी थ्योरी अवेलेबल है, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि तीन तरह की थ्योरी हर स्टडी मटेरियल में होती है। First one is the practical based theory. क्या मतलब है जी, बताता हूं मैं आपको। Practical based theory, practical based theory का मतलब जैसे कि कैपिटल बजटिंग एक चैप्टर है तो हमने पे बैक पीरियड पढ़ा, आईआरआर निकालनी, एनपीवी निकालनी, तो इससे रिलेटेड जो थ्योरी होगी वो that is a practical based theory. और पॉइंट नंबर बी होगी जी normal, normal theory. Normal theory का मतलब होता है कि चैप्टर की भूमिका बनाने के लिए, चैप्टर को स्टार्ट करने के लिए, इंट्रोडक्शन लेवल नॉलेज के लिए ये थ्योरी स्टडी मैट में अवेलेबल होती है। और तीसरी होती है स्पेसिफिक थ्योरी। स्पेसिफिक थ्योरी का मतलब एक ऐसा थ्योरेटिकल पार्ट जो किसी पर्टिकुलर इवेंट या पर्टिकुलर टॉपिक, पर्टिकुलर किसी चीज को डिफाइन करता है, किसी चीज को एक्सप्लेन करता है, that is a specific theory. तो सब दोस्तों हमें हंड्रेड परसेंट चीजों को कवर करना है। अब जो प्रैक्टिकल बेस्ड थ्योरी होती है वो जनरली प्रैक्टिकल के साथ कवर हो जाती है, प्रैक्टिकल के साथ एक्सप्लेन हो जाती है। जो नॉर्मल थ्योरी होती है ये केवल जनरल पर्पज के लिए होती है, थोड़ी सी रीडिंग लगा के आप आगे बढ़ सकते हैं। लेकिन ये जो स्पेसिफिक थ्योरी है इसको आपको थोड़ा ज्यादा ध्यान देने की जरूरत है और यही एग्जाम के लिए मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट होती है। आइए मैं आपको एक बार आपके स्टडी मटेरियल पे ले जाके समझा देता हूं practical based theory, normal theory and उसके बाद स्पेसिफिक थ्योरी, और कैसे हम उसे कवर करेंगे वो भी मैं आपको बता देता हूं। ये देखिए, जैसे कि दोस्तों आपका ये स्टडी मटेरियल है, मैं आपको दिखाता हूं एक बार। स्टडी मटेरियल को मैं ओपन कर लूं जिससे कि मैं आपको क्लियर क्लियर दिखा पाऊं कि क्या मतलब है हमारे नॉर्मल का, स्पेसिफिक का। जैसे कि टोटल आपको पता है ग्यारह स्टडी नोट है। मैं स्टडी नोट नंबर वन पे चलता हूं। मैं दोस्तों एक बार स्टडी नोट नंबर वन पे आपके साथ चलता हूं, देन आपसे बात करता हूं। टोटल ग्यारह स्टडी नोट है। एक छोटा सा हिंट आपको दे रहा हूं, बाकी ग्यारह वीडियो में आपके लिए मैं थ्योरी कंप्लीट लेके आऊंगा। ये इंट्रोडक्शन मैं एक बार साइड कर देता हूं।
देखिएगा दोस्तों, जैसा कि मैं आपको एक ओवरव्यू बस दे दूं यहां पर, यह है स्टडी नोट नंबर वन जिसका नाम है investment decision project planning and control. ठीक है, अब इसके अंदर इंट्रोडक्शन, तो ये नॉर्मल थ्योरी में कवर होगा। इसके बाद ऐसे ही मैं आगे आपको लेके चलूंगा कि भैया type of long term investment decision, ये भी एक नॉर्मल थ्योरी है, जर्नल थ्योरी है, नॉलेज बेस्ड थ्योरी है, एग्जाम के लिए इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन फिर भी हम आपके साथ डिस्कस करेंगे। तो ये भी नॉर्मल, भाई क्या क्या स्टेजेज होंगी लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट डिसीजन में, तो ये एक अनदर नॉर्मल थ्योरी है, नॉलेज बेस। इस तरीके से आगे चलते रहिए। अब बात आती है estimation of project cash flow. Project cash flow को कैसे एस्टिमेट किया जाता है, ये भी एक जर्नल और नॉर्मल थ्योरी है। इसके बाद अगर मैं आगे चलूं दोस्तों, भाई उसके अंदर कैश फ्लो, ये वैसे भी थोड़ा प्रैक्टिकल और नॉर्मल बेस्ड थ्योरी के अंदर ये कवर हो जाएगा। इनिशियल क्या होता है, सब्सिक्वेंट क्या होता है, तो this is the practical based theory. Normal practical, terminal cash flow क्या होते हैं, आपने कैपिटल बजटिंग में ऑलरेडी पढ़ रखा है, कैपिटल बजटिंग के अंदर, प्रैक्टिकल के अंदर। अब आता है relevant cost analysis for project. अब ये हो जाती है एक तरीके से स्पेसिफिक थ्योरी। स्पेसिफिक का मतलब क्या-क्या चीजें हमें प्रोजेक्ट के अंदर एनालिसिस करनी चाहिए, तो इसके अंदर आपको थोड़ा सा ध्यान से पढ़ना होगा रेलेवेंट कॉस्ट का और रेलेवेंट रिवेन्यू का क्या मतलब होता है प्रोजेक्ट एनालिसिस के रिस्पेक्ट में। भाई कौन-कौन सी चीजें कंसीडर होनी चाहिए डिसीजन मेकिंग में, कौन-कौन सी कंसीडर नहीं होनी चाहिए, तो वो मैं आपको टेंशन ना लो। इस तरीके से फिर ये टेक्निक आ जाती है, प्रैक्टिकल बेस्ड थ्योरी है जी, ये भी पे बैक पीरियड क्या होता है और पे बैक ए आर आर क्या होती है, एनपीवी क्या होती है, डिस्काउंटिंग टेक्निक, I R R, ये सारी आपकी प्रैक्टिकल बेस्ड थ्योरी में दोस्तों कवर होती है। अब इसके बाद आगे चलते हैं और आपको फर्दर गाइड करते हैं। तो जब मैं आगे चलूंगा दोस्तों, स्टडी नोट नंबर वन की बात कर रहा हूं अभी, और मॉडिफाइड नेट प्रेजेंट वैल्यू, ये भी practical based theory, modified IRR ये भी प्रैक्टिकल बेस्ड थ्योरी। देन इसके बाद दोस्तों incremental approach, that is a practical base again theory, unequal life practical based theory, adjusted net present value again practical based theory, capital rationing क्या होता है अगेन प्रैक्टिकल बेस्ड थ्योरी दोस्तों, जो आपने ऑलरेडी प्रैक्टिकल के कॉन्सेप्ट में। अब एक टॉपिक आया मेरे सामने, social cost benefit analysis, SCBA। अब ये क्या है, स्पेसिफिक थ्योरी है।
ये है दोस्तों स्पेसिफिक थ्योरी जिसे मुझे अलग से एक नोट्स आपको बना के देने हैं, अलग से आपको डिस्कस कराना है और आपको याद भी कराना है, जिससे आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ टाइम पे ये चीजें याद रहे दोस्तों। तो that is a specific theory और ये ही एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जिसके ऊपर आपको बहुत ही ज्यादा ध्यान देने की जरूरत है। ठीक है जी, एस सी बी ए ये ध्यान देने की जरूरत है। बस इसके बाद आपके ये प्रैक्टिकल क्वेश्चन स्टार्ट हो गए, स्टडी नोट नंबर वन खत्म। तो कहने का मतलब क्या है दोस्तों, मैं आपको फिर बता रहा हूं, मैं आपको फिर बता रहा हूं दोस्तों कि एसएफएम को इजी बनाना है और ज्यादा से ज्यादा 90 प्लस मार्क्स हमें स्कोर करने हैं और उसके लिए हमें जून 22 के लिए कुछ भी करना पड़े, डेली बेसिस पे आपके साथ लगना पड़े, मेहनत करनी पड़े, each and every concept discuss करना पड़े, लेकिन स्टडी जरूर करनी है। जरूर 90 प्लस में अपने आप को कवर कराना है और उसके लिए एक ही रास्ता है दोस्तों, स्टडी करना, पढ़ाई करना, एजुकेशन टाइम टू टाइम पर रिवाइज करना। और 100% 90 प्लस लाने के लिए आपको स्टडी मटेरियल को पूरा की पूरा कवर कर देना है, थ्योरेटिकल प्रैक्टिकल दोनों एंगल से। तो प्रैक्टिकल तो हम बहुत करते हैं एसएफएम के अंदर और हर कोई कराता भी है, लेकिन थ्योरेटिकल सीरीज इस बार जून 22 के लिए हम स्पेशल आपके साथ डिस्कस कर रहे हैं। तो हम क्या करेंगे थ्योरेटिकल में, और आप भी क्या करेंगे, पूरे स्टडी मटेरियल की थ्योरी को तीन पार्ट में डिवाइड करेंगे, प्रैक्टिकल बेस्ड थ्योरी, जर्नल और नॉर्मल थ्योरी, और तीसरा specific theory. Practical based theory हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं अपने प्रैक्टिकल के अंदर, और नॉर्मल थ्योरी को हम आपके साथ डिस्कस करेंगे और धीरे-धीरे आगे बढ़ जाएंगे। लेकिन जो स्पेसिफिक थ्योरी होगी उसके मैं आपको पर्टिकुलर स्टडी नोट के नोट्स भी प्रोवाइड करूंगा और साथ में आपके साथ डिस्कस भी करूंगा। और अगर चार नंबर का क्वेश्चन हमारे सामने थ्योरेटिकल का आता है तो उसे हम कैसे प्रेजेंट करेंगे, पांच से छह पॉइंट उसकी नोटिंग भी हम अपने नोट्स में करेंगे। तो ये हमारा एक पूरा प्रोसेस रहेगा। Study note number one, total ग्यारह स्टडी नोट है CMA FINAL SFM में, तो ग्यारह की ग्यारह स्टडी नोट की पूरी थ्योरी को तीन हेडिंग के अंदर कवर करना है। और तीन हेडिंग कौन से हैं दोस्तों, आपको बताने हैं। नंबर वन नॉर्मल, प्रैक्टिकल और स्पेसिफिक। ठीक है दोस्तों, ऐसे ही हंड्रेड परसेंट एसएफएम को हम कवर करेंगे और टाइम टू टाइम पे आपको गाइड करते रहेंगे। मैं आपका दोस्त CA NITIN RAJPAL, tata bye bye.